ड्राइफ्रूट चिक्की बनाने के लिए सबसे पहले हम अपनी मेटल की प्लेट को देशी गी से इस तरहे ग्रेस कर लेंगे चलिए अब कुकिंग का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं उसके लिए मीडियम फ्लेम पर पैन को रखेंगे ध्यान रखें इसमें हम नॉन्स्टिक पैन का ही इस्तिमाल करेंगे इसमें हम डालेंगे पीनट्स यानि मुंगफली के दाने ये मैंने आधा कप लिये हैं अगर मुंगफली के दानों पर छिलका हो तो उन्हें हम ड्राइ रोस्ट करके असानी से निकाल सकते हैं चलिए ये डेड़ से दो मिनट के लिए हमने इसे भून लिया है अब इसे हम एक बतन में निकाल लेते हैं इसी पैन में मैं अब डालूंगी वन फोर्थ कप कटे हुए काजू यानि कैश्यू नर्ट्स वन फोर्थ कप ही मैंने लिए हैं बदाम यानि आमंड्स इनको भी हम दो मिनट के लिए इसी तरह ड्राइ रोस्ट करेंगे ये दिखिए हमारे नर्ट्स अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं इने भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं अगला स्टेप हैं गुड की चाशनी बनाना उसके लिए नॉन्स्टिक पैन में मैंने ले लिया है 200 ग्राम गुड इसको मैं 2-3 चमच पानी डालकर लो फ्लेम पर पूरी तरह से पिघलने तक पकाऊंगी गुड काफी हद तक पिघल चुका है जो थोड़े बहुत टुकड़े बचे हैं उन्हें आप स्पैचुला से क्रश करते जाएं और यह देखे हमारा जो सिरफ है एक तरह से तयार हो चुका है यह पक चुका है कि नहीं उसको टेस्ट करने के लिए थोड़े से पानी में इसको डालके देखेंगे अगर तो यह पानी में अंदर जाके घुल जाता है इसका मतलब है सिरफ हमारा अभी तयार नहीं है अगर यह कुछ इस तरह का दिखें यह देखें यह इस तरह से रोल हो रहा है इसका मतलब है हमारी गुड की चाशनी बनकर तयार है अब हम इसे आल जादा नहीं पकाएंग हम इसमें क्या डालेंगे आगे इलाइची का पाउडर यह ऑप्शनल है लेकिन इससे जो हमारी चिक्की है उसका टेस्ट यह बहुत अच्छा आएगा और थोड़े से मैंने पिस्ता डाल दिये हैं काटकर और जो हमने शुरू में नट्स रोस्ट करके रखे थे वो भी डाल दें अब इनको जल्दी से मिलाएं गैस का स्विच आप यहाँ पर बंद कर सकते हैं क्योंकि इसे और ज़्यादा पकाने की ज़ुरूत नहीं है यह दिखिए इसको हमने अच्छे से मिला लिया है अब हम इसे डाल देंगे ग्रीस की हुई प्लेट में स्पैचुला से इसको इस तरह स्प्रेड कर लें इसको काफी जल्दी से करें नहीं तो यह एक ही जगे हार्ड हो जाएगी किसी फ्लैट का टोरी से या इस तरह के बर्तन को देशी घी लगाकर इसके उपर इस तरह प्रेस करें ताकि यह इवनली स्प्रेड हो जाए गरम रहते ही इसके उपर चाकु से इस तरह कट लगा दे क्योंकि अगर ठंडी हो जाएगी चिक्की तो उसको कट करना थोड़ा मुश्किल होगा ड्राइ फ्रूट चिक्की या गचक बनकर तयार है आप देख सकते हैं कितनी ही टेस्टी लग रही है देखने से और नट्स आप साइड से देख सकते हैं यह देखे अब यह काफी गरम है इसको पूरी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे तो लीजिए फ्रेंड्स क्रंची ड्राइ फ्रूट गचक बनकर तयार है इन सर्दियों में आप इसे ट्राइ करें जल्दी ही मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ तिल दन कीप वाचिंग बाई बाई थ्यक्षण करेंगे एक बनकर रेसिता है रहा है आए करेंगे एक प्राइब है आए एक प्राइब अपार है आए एक